हेलो स्टूडेंट्स, आज हम 50 क्वेश्चन सॉल्व करेंगे जीएस के, ठीक है। पहले भी मैंने 50 क्वेश्चन वाली सीरीज आपको करवाई थी, उसमें पाँच छः सीरीज भी थी और किसी दिन इसमें उत्तराखंड होगा, हिंदी होगा या फिर जीएस होगा। तो आज इसमें जीएस है। जैसे मैंने आपको पहले भी बताया था, कम्युनिटी में आपने देखा होगा, एक हमने व्हाट्सएप ग्रुप बनाया है, उसमें अभी लगभग ग्यारह या बारह स्टूडेंट जुड़ चुके हैं। इसी महीने से वो बनाया गया है। तो उसमें हम फिफ्टी क्वेश्चंस इसी टाइप के रोज़ देते हैं और संडे को होता है उसमें हंड्रेड मार्क्स का टेस्ट, जैसे आपका आयोग द्वारा लिया जाता है उसी लेवल का। तो आप देख सकते हो, अगर किसी को ये टेस्ट का लेवल देखना है या एक दो सैंपल टेस्ट देखने हैं या संडे वाला टेस्ट का डेमो देखना है तो वो मैसेज कर सकता है, ठीक है। जो नंबर मैंने पहले दिया था वही नंबर है, या कमेंट में आप बता सकते हो, ठीक है। हमने उसकी टू हंड्रेड रुपीज़ फ़ीस रखी है व्हाट्सएप ग्रुप की। और ये आगे आपके जो भी अपकमिंग एग्ज़ाम्स हैं, चाहे वो चार महीने में हो, छः महीने में हो, जब भी होते हैं, ठीक है, बहुत सारे फॉर्म आपने भरे हुए, उन सभी में ये काम आएगा, ठीक है ना। तो आज के हम पचास प्रश्न जो है वो देख लेते हैं और इसमें भी मैं आपके यूट्यूब में भी सीरीज चलाऊंगा, लेकिन इसमें आपको सारे नहीं मिलेंगे, इसमें आपके हफ्ते में दो या तीन मिलेंगे, और जबकि उसमें आपका फिफ्टी मार्क्स का हफ्ते में छः दिन होगा और एक दिन हंड्रेड मार्क्स का होगा, ठीक है। तो कुल मिला को कुल मिला के आपको मतलब लगभग सत्रह सौ अठारह सौ क्वेश्चन जो है अच्छे लेवल के मिल जाएंगे उस ग्रुप में, इसलिए उसकी दो सौ रुपये फ़ीस रखी गई है। तो पहला क्वेश्चन है इसमें, प्लेइंग इट माई वे किसकी पुस्तक है? तो प्लेइंग इट माई वे जो है वो सचिन तेंदुलकर द्वारा लिखी गई, तो सचिन तेंदुलकर की ही है बुक है। नेक्स्ट है हाफ गर्लफ्रेंड पुस्तक किसने लिखी? तो हाफ गर्लफ्रेंड जो है वो चेतन भगत की है, ठीक है। तो आधुनिक जो लेखक हैं उनमें सबसे ज़्यादा पढ़े जाने वाले हैं चेतन भगत। कोई क्वेश्चन में आपको डाउट लगता है या लगता है आपको कि वो गलत बता दिया तो आप कमेंट में बता सकते हो। एक आध क्वेश्चन तो किसी से भी क्योंकि मिस्टेक हो ही जाती है, है ना, यहाँ तो आयोग ही सोचो कितने गड़बड़ कर देता है, लेकिन यह है कि अच्छे से बनाए हो पेपर तो मुश्किल ही चांसेज होता है, कम क्वेश्चन गलत होते हैं। क्वेश्चन नंबर तीन है, a bunch of old letters किसने लिखा? ये लिखा जवाहरलाल नेहरू ने। अगर आपको इस प्रकार की जैसे कोई नई बुक का पता लगता है तो आप उसमें लिख सकते हो कि ये बुक उस राइटर की है, क्योंकि एक या दो क्वेश्चन आपको इस टाइप के एग्जाम में मिलते हैं। नेक्स्ट है गीता रहस्य किसकी कृति है? गीता रहस्य, गीता पे बहुत सारे विद्वानों ने लिखा, तो यह है बाल गंगाधर तिलक। नेक्स्ट है संजय बारू द्वारा लिखी गई पुस्तक कौन सी है? तो इन्होंने लिखी थी, मनमोहन सिंह के ऊपर लिखी थी, द एक्सीडेंटल प्राइम मिनिस्टर. तो याद रखना अच्छी बुक है, the accidental prime minister Sanjay Baru, ठीक है। और इस मूवी के ऊपर बेस कुछ मूवी भी, इस बुक के ऊपर बेस एक मूवी भी बनी थी, तो हो सकता है आपने वो भी देखी होगी।
नेक्स्ट है, भ्रष्टाचार भारत छोड़ो किसकी पुस्तक है? तो भारत में जो पहली महिला आईपीएस है, किरण बेदी, उन्होंने लिखा है भ्रष्टाचार भारत छोड़ो। नेक्स्ट है, सुमित अंतिल का संबंध किससे है? सुमित अंटिल या अंतिल का संबंध है एथलेटिक्स से। फिर है, दीपक पूनिया का संबंध किससे है? यानी जो आपके फ़ेमस पर्सनैलिटीज़ हैं स्पोर्ट्स की या किसी भी सेक्टर में, उनका आपको मालूम होना चाहिए कौन किस खेल से है। तो दीपक पूनिया है कुश्ती से। अगला है, उत्तराखंड की संत परंपरा किसकी पुस्तक है? यह है दुर्गादत्त त्रिपाठी, ठीक है। इसमें कुछ क्वेश्चन ये उत्तराखंड के भी हैं, ठीक है। ये ये वाला जो टेस्ट हो गया मिक्स हो गया, और वैसे कई हमारे जो सेपरेट होते हैं, एक में ही जैसे हिंदी मिलेगा पूरा या फिर जीएस मिलेगा या उत्तराखंड मिलेगा, ठीक है। इसमें सारे <clears throat> टाइप के क्वेश्चन है। उत्तराखंड की संत परंपरा, तो यह है दुर्गादत्त त्रिपाठी की पुस्तक है। नेक्स्ट है छाया मत छूना, तो यह है हिमांशु जोशी की। सैनिक वाद्य यंत्र जो है मशक बाजा, जिसे बैग पाइपर कहते हैं, मशक बीन, यह किस देश का वाद्य यंत्र है? तो यह है स्कॉटलैंड का। अगला प्रश्न आ गया, लोकोक्तियों को गढ़वाली में क्या कहते हैं? गढ़वाली में इसे कहते हैं पखाना। फिर देवी के मंदिरों से संबंधित कौन सा जोड़ा सही है? संतला देवी देहरादून, त्रिपुरा देवी अल्मोड़ा, उमा देवी कर्णप्रयाग, तो सभी सही है ये जोड़े। नेक्स्ट चौदहवां प्रश्न है, गौरजा शक्तिपीठ कहाँ है? गौरजा शक्तिपीठ है देवलगढ़, ठीक है, जो अजय पाल की भी शुरुआत में कुछ समय राजधानी रही देवलगढ़, पाँच सालों तक, और फिर बाद में उन्होंने जो है श्रीनगर लेके आए थे। देवलगढ़ में जो है भैरव का मंदिर भी उन्होंने बनवाया था। अगला प्रश्न आ गया, सांगला कोटी मेला कहाँ लगता है? सांगला कोटी यह है पौड़ी गढ़वाल में। प्रश्न संख्या सोलह है, उत्तराखंड गठन के समय उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री कौन थे? कभी इस टाइप के क्वेश्चन भी बन जाते हैं, यानी सन 2000 में ये थे राजनाथ सिंह, उस समय मुख्यमंत्री थे यूपी के। नेक्स्ट है, जिला परिषद को अधिक शक्तिशाली बनने की सिफारिश किसने की? अब ये फिर आपका राज्य व्यवस्था से क्वेश्चन आ गया जीएस से। जिला परिषद को अधिक शक्तिशाली बनाने की सिफारिश किसने की? तो ये की थी अशोक मेहता समिति। पंचायती राज के लिए बहुत सारी समितियां बनी थी, जैसे बलवंत राय मेहता, अशोक मेहता, पीवी के राय, थुंगन समिति, तो वो सभी आपको क्या है अच्छे से पढ़नी जरूरी है। नेक्स्ट है, जिला न्यायाधीशों की नियुक्ति का प्रावधान किस अनुच्छेद में है? यह अनुच्छेद 233 में। तो आप इसमें से देख सकते हो कि आपको कितने क्वेश्चन पहले से मालूम थे, ठीक है। जो इसको पूरा देखता है तो अगर उसने अभी तक ये पेपर सॉल्व नहीं किया था, क्योंकि जो हमारे टेस्ट में जुड़े हुए हैं उन्होंने तो सॉल्व किया था, तो बाकी इसमें बता सकते हैं कि उनका कितने क्वेश्चन इसमें से सही हो रहे थे। इसमें जिला न्यायाधीश की नियुक्ति जो है वो अनुच्छेद है दो सौ तैंतीस, टू थ्री थ्री।
फिर है, अनुसूचियों के संबंध में कौन सा जोड़ा सही नहीं है? ग्यारहवीं अनुसूची में पंचायती राज है, ये, ये सही है बिल्कुल। पहली अनुसूची में संघ और राज्य है, ये भी ठीक है। दसवीं अनुसूची है दल बदल संबंधी प्रावधान, ये भी ठीक है। तो आठवीं अनुसूची जो कि भाषाओं के बारे में है, इसमें गलत दे रखा संपत्ति अधिग्रहण, तो ये जोड़ा गलत हो गया, ठीक है। संपत्ति अधिग्रहण नौवीं अनुसूची में है, जबकि मूल संविधान में आठ अनुसूचियां थी और अब है बारह, तो ये आपको ध्यान रखना है। फिर है टोक्यो किस द्वीप पर स्थित है? जापान की राजधानी ये होन्शू द्वीप पर स्थित है। अगला है हरि सिंह थापा का संबंध किस खेल से है? हरि सिंह थापा जिन्हें भारतीय बॉक्सिंग का पितामह कहते हैं, और 2021 में 7 फरवरी को इनका निधन हो गया था, ये बॉक्सिंग से हैं। टोक्यो ओलंपिक में भारत को कितने मेडल कुल प्राप्त हुए? टोक्यो ओलंपिक 2021 जिसको हम 2020 के नाम से जानते हैं, लेकिन हुआ था 2021 में, इसमें भारत को कुल सात मेडल मिले। अगली बुक है, बहुत important है, the Kunindas a numismatic study. Kuninda वंश के बारे में, जो न्यूमिस्मेटिक होता है, जो सिक्कों का अध्ययन वगैरह करते हैं मुद्रा का, तो ये लिखी है एमपी जोशी यानी महेश्वर प्रसाद जोशी की बुक है, important बुक है बहुत, the Kunindas a numismatic study. अब हिंदी के कुछ प्रश्न है इसमें, कौन सा शब्द स्त्रीलिंग है? जैसे दही, हाथी और पानी, ये तीनों जो हैं इकारांत होते हुए भी पुल्लिंग है, ठीक है। जैसे दही खट्टा है, ये सही होता है, पानी पिया, हाथी आ रहा है, नदी बह रही है, तो नदी क्या है? स्त्रीलिंग है। फिर अब पन प्रत्यय वाला है, बताइए, पन प्रत्यय जिन पे ज़्यादातर लगता है वो पुल्लिंग होते हैं, ठीक है। अगला प्रश्न आ गया, सुंदरलाल बहुगुणा जी को राष्ट्रीय एकता पुरस्कार कब मिला? तो ये मिला इनको 1984 में। इंदिरा गांधी राष्ट्रीय एकता पुरस्कार 2019 किसे दिया गया? चंडी प्रसाद भट्ट को। अगला अट्ठाईसवां प्रश्न है, फल और सब्जी का सबसे बड़ा उत्पादक देश विश्व में, तो ये चीन है और दूसरा है भारत। तो आपको याद रखना है, फल सब्जी में और जो है ये अनाज में, वो भी पहला चीन है, दूसरा भारत है, यानी जो चावल उत्पादन है उसमें भी चीन प्रथम है। अगला मोबाइल फ़ोन का सबसे बड़ा उपभोक्ता, सबसे बड़ा उत्पादक, तो सबसे ज़्यादा जो प्रोडक्शन हो रहा है मोबाइल का, सेलुलर फ़ोन, ये चाइना में ही होता है, यानी चीन इसमें पहले स्थान पर है, ठीक है। और भारत में आपको याद रखना है कि जो डाटा खर्च करने में भारत का पहला स्थान आया था, पूछा जा सकता है। अगला है, किस देश के सशस्त्र बल में सर्वाधिक सैनिक है, यानी सबसे बड़ा जो है ये चाइना की जो पीपल्स आर्मी है, नेशनल पीपल्स आर्मी, ये सबसे बड़ी है संख्या के आधार पे। और ग्रुप की हम बात करें तो नाटो ग्रुप जो है काफ़ी बड़ा सैनिक ग्रुप है, लेकिन यहाँ पे कंट्री की बात हो रही है तो चाइना आएगा। फिर कंप्यूटर का है कि बड़े से छोटे की ओर, तो पहले टेराबाइट आता है, फिर गीगाबाइट, फिर मेगाबाइट, फिर किलोबाइट।
कौन सी वैज्ञानिक कंप्यूटर भाषा है? तो ये फोर्ट्रान जो है फॉर्मूला ट्रांसलेशन बोलते हैं, ये एक साइंटिफिक कंप्यूटर लैंग्वेज है। The economic history of India किसने लिखा? रमेश चंद्र दत्त ने लिखी है economic history of India book. इस वाले टेस्ट में मैंने बुक वगैरह काफ़ी पूछी है। गुलामगिरी पुस्तक किसने लिखी? ये लिखी है ज्योतिबा फूले। ये सारी ऐसी कॉमन क्वेश्चन है जो एग्जाम में काफ़ी ज़्यादा आते हैं। इस टाइप के क्वेश्चन जो है गलत नहीं होना चाहिए एग्जाम में, क्योंकि वहाँ पर कई बार आपने देखा होगा कि ऐसे प्रश्न डाउट में गलत होता है जिसमें आपको दो क्वेश्चन, दो ऑप्शन में थोड़ा डाउट था, तो वहाँ पे आपने गलत वाला लगा दिया। तो इस प्रकार के जो क्वेश्चन में आप गलत करते हो वहीं पे मेरिट क्या है में डाउन आ जाते हो फिर। तो इजी क्वेश्चन को आपको करना है कि इतनी प्रैक्टिस हो जाए कि वो गलत ना हो, ठीक है। और जब भी टेस्ट सीरीज करने की कोशिश करो तो घर में जो है ओ एम आर सीट पे करोगे तो बहुत अच्छा रहता है। जितने भी क्वेश्चन कर रहे हो उससे आपको गोले भरने में भी वहाँ पे एग्जाम हॉल में भी मदद मिलती है। नेक्स्ट है कोलकाता विश्वविद्यालय की स्थापना, यह है अठारह सौ सत्तावन, पहला विश्वविद्यालय। संपत्ति का अधिकार किस प्रकार का अधिकार है? कानूनी अधिकार है संपत्ति का अधिकार, 1978 में इसको किया गया था। दूसरी पंचवर्षीय में कौन सा नहीं बना? तो दुर्गापुर बना है, भिलाई बना है, राउरकेला बना है, बोकारो नहीं बना इसमें। तो याद रखना आपको कि पहली पंचवर्षीय कृषि से संबंधित थी, दूसरी थी उद्योग से। इसमें दुर्गापुर, भिलाई और राउरकेला स्टील प्लांट की स्थापना हुई है, ठीक है। आप कोई भी ग्रुप, ग्रुप सी का एग्जाम दोगे उसमें स्टील प्लांट, कोयला क्षेत्र, परमाणु क्षेत्र, इनमें से क्वेश्चन बनता ही जरूर है। कालाहारी मरुस्थल कहाँ है? कालाहारी है दक्षिण पश्चिम अफ्रीका। अब आपको अफ्रीका तो पता ही है, लेकिन कालाहारी जो बोत्सवाना देश में पड़ता है, तो आपको उसके दिशाओं के हिसाब से पूछे तो दक्षिण पश्चिम अफ्रीका होगा इसका। फिर है साइलेंट वैली, शांत घाटी कहाँ है? ये केरल में। डेथ वैली, मृत्यु की घाटी, कैलिफोर्निया में। फ्यूचर ऑफ इंडिया पुस्तक किसने लिखी? विमल जालान, आरबीआई के भूतपूर्व गवर्नर रह चुके हैं। एक जिला एक उत्पाद योजना का ब्रांड एम्बेसडर कौन है? ये यूपी की योजना है, इसका ब्रांड एम्बेसडर है कंगना रनौत। सबसे बड़ा खादी का राष्ट्रीय ध्वज कहाँ फहराया गया? ये लेह में फहराया गया, ठीक है, लेह। प्रश्न संख्या चवालीस है, सूर्य किरण अभ्यास किसके मध्य संपन्न हुआ? भारत और नेपाल के मध्य। लद्दाख ने किसे राजकीय पशु घोषित किया है? तो ये है स्नो लेपर्ड यानी हिम तेंदुए को किया है। उत्तराखंड में आपको याद रखना है कि जो लंका नामक स्थान है उत्तरकाशी के निकट, वहाँ पर ही हिम तेंदुआ संरक्षण केंद्र नीदरलैंड की मदद से विकसित किया जा रहा है। अगला प्रश्न आ गया, लद्दाख का राजकीय पक्षी। अब आ गया पक्षी, तो काली गर्दन वाला सारस इसका आंसर है। डैनिल मेदवेदेव किस देश के एक प्रसिद्ध टेनिस खिलाड़ी है? ये है रूस के।
टी ट्वेंटी में 400 छक्के लगाने वाले भारत के पहले बल्लेबाज 406 पूरे किए टी ट्वेंटी में रोहित शर्मा ने। मुस्लिम महिला अधिकार दिवस एक अगस्त को मनाया जाता है क्योंकि एक अगस्त 2019 को ही तीन तलाक का ऐतिहासिक फैसला आया था, तो ये मुस्लिम महिला अधिकार दिवस हो गया एक अगस्त। और लास्ट क्वेश्चन है आज का कि छठ पूजा पर डाक टिकट कब जारी हुआ? जो आपको पता है कि बिहार में छठ पूजा बहुत प्रसिद्ध है, इसमें सूर्य की उपासना की जाती है डूबते हुए सूर्य की, और इस पर जो है डाक टिकट आए 2020 में। तो जो भी आपको नए क्वेश्चन लगते हैं इसमें उसे आप नोट कर सकते हो और अपना कुछ सुझाव है दे सकते हो। धन्यवाद।